Punched का क्या अर्थ होता है ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Punched का दो तरीके से इस्तेमाल किया जा सकता है। एक तो जिसे पंच किया गया हो या जो पंच किया गया हो उसे हम एडजेक्टिव के रूप में Punched कहते हैं। इसके अलावा Punched जो है वो पंच का past tense और past participle होता है, यानी कि पंच की ही सेकंड और थर्ड फॉर्म होती है Punched. और पंच का अर्थ होता है छेद करना, मुक्का मारना, छेदना, रोचक अंश, दबाना, धकेलना या मारना। जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि उसने उसके जबड़े पर मुक्का मारा तो आप कहेंगे he punched him on the jaw, he punched him on the jaw. या अगर आप ये कहना चाहें कि उसने उसकी नाक पर मुक्का मारा तो आप कहेंगे she punched him on the nose, she punched him on the nose. या अगर आप ये कहना चाहें कि मुक्केबाज ने अपने प्रतिद्वंदी की नाक पर मुक्का मारा तो आप कहेंगे the boxer punched his opponent on the nose, the boxer punched his opponent on the nose. अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।